नमस्कार। तो उत्तर प्रदेश के लिए आपके पास एक इंटरेस्टिंग एनालिसिस है और वही मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ। और वो एनालिसिस ये है कि स्पेशली प्राइवेट कॉलेजेस में कितनी सीट्स वेकेंट हैं। और मैं आपको ये भी बता दूँ कि डेटा अभी ऑफिशियल नहीं है, लेकिन ये कैसे आ रहा है और इस डेटा के सही मायने क्या हैं। और फिर से मैं को बड़ी हैरानी होती है कई बार। तो देखिए, सबसे पहले डेटा कहाँ से मिला तुरंत आपको बता देता हूँ। हम यूपी नीट की वेबसाइट पे जाते हैं, आप सबको पता ही है। अब इसमें जब कुछ टाइम पहले एलोकेशन हुआ था राउंड वन का, आपको ध्यान है कि आपने कैसे किया था? आप सीट इन्फो पे गए, आपने अलॉटमेंट एंड Vacant सीट थी निकाली, उस समय ध्यान कीजिए अलॉटेड सीट थी, ठीक है ना? अभी फ़र्क कैसे है? तो आप कोई भी कॉलेज पकड़ लीजिए, जैसे कि हम ले लेते हैं फ़िलहाल मुजफ्फरनगर मेडिकल कॉलेज, जहाँ पर चार सीटें अभी खाली दिखा रहे हैं। तो अब वैसे ये हमें बता नहीं रहा ऑफिशियली, लेकिन अब यहाँ पर आप जाएँगे तो आपको सिर्फ 146 बच्चे नजर आ रहे हैं, जो पहले पूरे 150 थे। बेसिकली ये 146 बच्चे वो है जिन्होंने वहाँ पर जाकर रिपोर्ट कर दी है, समझ गए आप? इससे हमें पता चल गया कि वो चार बच्चे जिन्होंने रिपोर्टिंग नहीं की। तो अब आ जाते हैं दोबारा से इस पे और अब देखते हैं कि इसके मायने क्या हैं इस इस मैट्रिक्स के जो आपको नजर आ रही है और इसमें हम कहना क्या चाह रहे हैं। सो देखिए, ब्रॉडली स्पीकिंग ये कॉलेज बाय कॉलेज सीट्स हैं। अगर आप एक रफ कैलकुलेशन करेंगे तो दो ढाई सौ करीब सीट्स आती हैं। और जो मैं शुरू से आप सबको कह रहा हूँ, शायद जब से राउंड वन से भी पहले स्टार्ट हुआ था काउंसलिंग, ऑफ कोर्स केरला भी एक एक्सेप्शनल केस है इन टर्म्स ऑफ कि आप एक बार सीट मिलती है और आप नहीं लेते, आप डिबार हो जाते हो, मध्य प्रदेश भी। लेकिन उत्तर प्रदेश जहाँ तक प्राइवेट कॉलेज की बात है, एक्सेप्शनल केस इसलिए है, शायद यही स्टेट है जहाँ पर फ्री एग्जिट राउंड वन में नहीं है, राइट। ब्रॉडली हम बात करें ऊपर से स्टार्ट करके हरियाणा, उत्तराखंड, हिमाचल, राजस्थान, मध्य, हर जगह आपको फ्री एग्जिट मिलता है राउंड वन में। अब इन दोनों का फर्क क्या है? फर्क ये है कि उत्तर प्रदेश ने पहले दो लाख रुपए ले लिए। अगर आपको सीट मिलती है और आप नहीं लेते हैं तो ये दो लाख रुपए आपके जब्त हो जाते हैं। सो पहला मेरा यही कहना है कि ये तेरह बच्चे कौन हैं जिनको रामा मेडिकल में सीट मिली और इन्होंने नहीं ली, करेक्ट। सिमिलरली ग्यारह बच्चे सुभारती में सीट मिली, नहीं मिली। सोलह बच्चे कृष्णा मेडिकल मथुरा में सीट मिली, नहीं ली। टोटल आप देखेंगे तो अगर ये तकरीबन सौ सवा सौ बच्चे भी बन रहे हैं माइनॉरिटी के अलावा, सो दो लाख इंटू सौ सौ रुपये, ये दो करोड़ रुपए हैं जो कि आग लगाए गए हैं सीधी भाषा में। और मेरे पास भी फ़ोन आया एक बच्ची का, मैं नाम नहीं लूँगा, कहती लास्ट ईयर का बता रही थी, सर हमने क्या करा, यूपी भर दिया, मिल गया, हमने नहीं लिया। तो मैंने कहा जब आपको पता ही था कि मैंने नहीं लेना तो आप ये भरते क्यों हो? मतलब क्या आपको इतना भी क्लियर नहीं है कि मुझे कौन सा कॉलेज लेना है कौन सा नहीं लेना है? कहती नहीं सर एक्चुअली हम ना मायो बाराबंकी नहीं लेना चाहते थे, हम सिर्फ पहले पांच लेना चाहते थे। तो मैंने कहा भाई चॉइस लिस्ट में मायो बाराबंकी भरा ही क्यों? कहती नहीं सर हमने वीडियो सुना था कि भाई जितने मर्जी भर दो फ्री एग्जिट। मैं कहा लेकिन यूपी में तो नहीं होती ना। तो यही जो छोटा छोटा डिफरेंस है ना, अभी अभी एक काउंसलिंग मेरी खत्म हुई, all India quota round two का मीटिंग चल रही थी, मैंने कहा सारे भरो, सारे मतलब सारे, क्योंकि अभी भी वहां पर ठीक है अब Round 2 आ चुके हैं तो exit with forfeiture, that means आपके दस हज़ार रुपये खराब होंगे, लेकिन आप मॉपअप के लिए एलिजिबल हैं। बट उसका एक लॉजिक होता है कि इसका फ़ायदा क्या है जब आप ऐसा काम करते हैं कि बेसिकली आप ऑल इंडिया कोटा में अपनी मॉपअप राउंड में एक सीट इंश्योर कर लेते हैं, जो सीट आप ही ने अलॉट करा के खराब कर दी है, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो। और क्योंकि ये सभी लोग अपनी स्टेट का Round 2 का वेट करना चाहते हैं, वो मैं शायद कई बार बता चुका हूँ कि आपको क्यों पूरा ऑप्शन भरनी चाहिए ऑल इंडिया कोटा में। अब उत्तर प्रदेश में पहली बात तो मेरे लिए ये अनोखे बच्चे हैं, सोलह बच्चे, उन्नीस बच्चे, ग्यारह बच्चे, जिन्हों ने दो लाख रुपए खराब किए, इन्हें सीट मिली और इन्होंने नहीं जाके नहीं लिया। और बस वही बात है कि हम दो लाख रुपए खराब करने को तैयार हैं, लेकिन एक थर्टी फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ की फीस देके एक अच्छा काउंसलर लेने को तैयार नहीं है जो शायद आपके ये पैसे बचवा देता। I can proudly से कि हमारे अपने जितने भी क्लाइंट है, किन्हीं का एक रुपया भी सिक्योरिटी डिपॉजिट में खराब नहीं हुआ है। अब आते हैं दूसरी बात पे कि भाई चलो सर खराब हमारा कुछ नहीं हुआ है। अब दूसरा इसका इंटरप्रिटेशन यही है कि वो बच्चों के लिए फिर भी मौका है, तो चूंकि लोगों ने नहीं सीट ली तो चौदह सीटें श्रीराम मूर्ति में भी खाली हैं और शारदा में भी पांच सीटें खाली हैं, तो मौका है उन बच्चों के लिए कि उनको अपग्रेडेशन हो सकती है। तो इस लिस्ट से, लेकिन एक बात मान के चलिए, अब यूपी तो एक मैंने आपको बता दिया है, वो मेरे शब्द को बुरा में बेवकूफ़ लोग जिन्होंने अपने दो दो लाख रुपए खराब किए कि सीट मिली और जाके नहीं ली तो फॉर्म भरा ही क्यों था। अब दूसरे पे आते हैं, दूसरा जो एनालिसिस है, चूंकि उत्तर प्रदेश में देखिए बाकी सभी स्टेट में वंस अगेन आपको पंजाब में सीट मिली थी, आपको हरियाणा में सीट मिली थी, आपके पास एक लास्ट सरेंडर का डेट है, एमसीसी में है डीम्ड का, है ना, और जब तक आप उस सीट को रिजाइन कर रहे हैं आपको कुछ भी पैसा नहीं कट रहा है। लेकिन उत्तर प्रदेश में फिर से एक अजीब सी चीज है कि आप अगर अभी भी जाके रिजाइन करना चाहेंगे तो आपकी आधी फीस काट लेंगे जो इन बच्चों ने जमा करा दी। अब हम बात करें इन एक सौ छत्तीस, एक सौ चालीस बच्चों की, राइट? क्योंकि केस मेरे पास ऐसा भी आया, सर यूपी में सीट ले ली है, अब हमें मालूम है कि हिमाचल में हमें Round 2 में आराम से मिल रहा है स्टेट कोटा के थ्रू एमएमयू सोलन। तो मैं कहा जब आपको पता ही था आपके चार सौ अस्सी नंबर थे ही, वंस अगेन पहले आपने बात यूपी का फॉर्म भरा ही क्यों? भरा तो आपने जाके सीट क्यों ले ली? मतलब अगर आपको बैकअप ही लेना था तो हमें जानते हैं ना कि आपके नंबर पे आपको आदेश हरियाणा मिल जाता। अगर आप यूपी को बैकअप रखना चाहते थे तो फिर ठीक है मतलब उसके हिसाब से आपने उतना कॉस्ट लिया, लेकिन मैंने कहा Round 2 में तो आपको मालूम ही था ना हिमाचल मिल जाएगा। तो वंस अगेन जो लोग काउंसलर्स को नहीं, अच्छे काउंसलर को नहीं रखते हैं। अब ये जो 146 बच्चे हैं, तो दूसरा एनालिसिस ये है जो कि डिफरेंट है दूसरे स्टेट से। सो डीम्ड में अगर बहुत लोगों ने अभी सीट ले ली है तो काफ़ी लोग रिजाइन कर सकते हैं। बाकी सभी स्टेट्स में ऐसा हो सकता है। पंजाब में कई लोगों ने सीट ले ली है, लेकिन लास्ट डेट ऑफ सरेंडर है 28 फरवरी और काफ़ी लोग करेंगे। बट उत्तर प्रदेश में चूंकि आधे पैसे कटते हैं तो कोई भी सीट रिजाइन नहीं करता, राइट। That means हम ये भी मान सकते हैं कि ये 146 बच्चे जो मुजफ्फरनगर मेडिकल कॉलेज के हैं ना, इनको अपग्रेड मिल गया तो ठीक है, नहीं तो यहीं पढ़ने वाले हैं। Which means वो लोग जिनको Round 1 में सीट मिले, क्योंकि मैंने काफ़ी मेरे खुद के क्लाइंट भी ऐसे हैं, फिलहाल राज-, राजश्री मिला हुआ है, पर हम राजश्री नहीं चाहते थे, हम चाहते थे हमें शारदा मिले, रोहिला खंड मिले, मुजफ्फरनगर मेडिकल मिले। तो आप एक अंदाजा लगा सकते हैं कि यूपी में जिसने भी सीट ली है वो वन, वन स्टेप अपग्रेड चाहेगा, राइट। अब हम देख सकते हैं कि लेट से मान के चलते हैं कि सबको मालूम है कि श्रीराम मूर्ति शारदा 1 और 2 चॉइस है, तो शायद शारदा के 14 बच्चे श्रीराम मूर्ति में चले जाएंगे। ऑफ कोर्स ये भी हो सकता है भाई कि बिल्कुल अब एक फ्रेश रजिस्ट्रेशन हो जाए 500 नंबर वाले की, जो फिलहाल अभी सो रहे थे या भाई जो strategy के साथ चल रहे थे, और अब उनको सीट मिल जाएगी because उन्होंने नहीं भरा था। तो ऐसे भी कुछ बच्चे हो सकते हैं, तो वो श्रीराम मूर्ति की 14 में से सीट ले लेंगे या शारदा की ले लेंगे, या शारदा वाला बच्चा श्रीराम मूर्ति पहुंचेगा, मुजफ्फरनगर मेडिकल वाला बच्चा शारदा पहुंचेगा, और ऐसे ऐसे हम एक एक लेवल ऊपर खिसक जाएंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। सो मेरे क्लाइंट हैं, सब समझ लीजिए वो राजश्री मेडिकल में जो 145 बच्चों ने रिपोर्ट करा है उसमें उनका नंबर 135वां है। तो कि-, कितनी उम्मीद है कि वो 130 नंबर आगे जाके अगले कॉलेज में पहुंच जाएंगे, शायद बहुत कम है। तो दूसरा एनालिसिस ये है कि आप ये देख सकते हो इस लिस्ट से कि कितनी उम्मीद है आपके अपग्रेडेशन की, और उस उम्मीद ये है कि आप अपग्रेड होके कहाँ तक पहुंचोगे। मतलब आपकी जो चॉइस लिस्ट थी 1 से लेके 30 कॉलेजों की, आपको लेट से 22वां नंबर मिला था, तो ये लिस्ट आपको ये बताती है कि 22 से शायद आप 21 या 20 पे पहुंच जाओगे या 19 पे पहुंच जाओगे, 4 पे तो पहुंचने वाले हो नहीं। अब मैं क्यों बोल रहा हूँ ये बात, ये इसलिए बोल रहा हूँ कि उत्तर प्रदेश के तकरीबन सभी कॉलेजेस ने रिपोर्टिंग शुरू करा दी है Round 1 वालों की। किसी ने 14 फरवरी से, किसी ने 21 फरवरी से क्लासेस स्टार्ट कर दी हैं। जैसा कि मैंने आप सबको पिछले वीडियो में बताया था कि चाहे ये 17 बच्चे, चाहे ये 13 बच्चे जो Round 2 में आएंगे एक महीने के बाद, मेरी खुद बात हुई है कॉलेजेस से, ये दोबारा पढ़ाएंगे, कोई शक की बात नहीं है। बस देखिए दो एंगल है, एक तो ये बात पक्की है कि फर्स्ट ईयर दिसंबर तक खत्म करना है, तो ये लोग क्या करेंगे, जो बच्चे 15 मार्च को कॉलेज ज्वाइन करेंगे, इन 15 बच्चों को अगले 20 दिन 14-14 घंटे दिन में पढ़ाया जाएगा, ताकि 15 अप्रैल तक आते आते फिर ये पुराने 130 बच्चे और नए 20 बच्चों को मर्ज कर दें। ठीक है? तो पहली बात, आपके बच्चे को तकलीफ होगी, उसको अगले पहले एक महीने डबल ट्रिपल पढ़ना पड़ेगा। दूसरी बात, मैं हमेशा कहता हूँ as a career counsellor, MBBS counselling तो मेरे काम का एक बहुत छोटा हिस्सा है। आपका बच्चा जो पहले बच्चे रिपोर्ट कर लेंगे ना 15 फरवरी को, जब कर चुके हैं या अगले 5 दिन में करने वाले हैं, इनकी बॉन्डिंग होनी शुरू हो जाएगी। तो जो बच्चे महीने बाद पहुंचेंगे ना, वो अपने आप को अलग थलग महसूस करेंगे, क्योंकि जो पहले रिपोर्ट वाले बच्चे उनकी ऑलरेडी दोस्तियां हो गई होंगी, लोगों के ग्रुप बन चुके होंगे। तो जब आपका बच्चा पहुंचेगा उसको ना कुछ नया सा दिखेगा, लगेगा कि जैसे मैं नई जगह आ गया हूँ, क्योंकि समझ रहे हैं बात को, आप महीने बाद जा रहे हो। तो मेरा पॉइंट कहने का मतलब ये है कि वो बॉन्डिंग का बड़ा मेजर इशू हो जाएगा और पता चलेगा कि you know अब 3 ही बच्चे नए हैं, जैसे मुजफ्फरनगर मेडिकल में 4 ही सीटें हैं फिलहाल, या अपग्रेडेशन होगा, सब कुछ होगा, 8 नए बच्चे आते हैं एक महीने बाद। अब ये जो 8 नए बच्चे हैं ना, इनमें समझ लो 2 ही लड़की हैं, तो वो एक लड़की जो है उसके और दूसरी के साथ अच्छी दोस्ती नहीं हो पाई, तो पता चलेगा वो अलग ही रह गई, क्योंकि बाकी सब गर्ल्स के तो ऑलरेडी दोस्ती हो चुकी है पिछले एक महीने में। तो इस फैक्टर को भी कंसीडर कीजिएगा, और इन दोनों फैक्टर को कंसीडर करते हुए अगर आपको लगता है कि आपकी कुछ बहुत मेजर फर्क नहीं पड़ने पड़ने वाला है, जो कॉलेज आपको मिल चुका है और आप ले चुके हैं, जो लिस्ट है लेफ्ट में, तो मेरी सलाह ये कि आप तुरंत जाके रिपोर्ट कर लीजिए और अपना सीट फाइनल करके कॉलेज ज्वाइन कर लीजिए। ठीक है? तो ये दो एनालिसिस हैं। जिन लोगों ने सीट छोड़ी है मेरे हिसाब से 2 लाख रुपए खर्च करके वो बेवकूफ़ हैं, और इन बच्चों से अपील है कि वो जाके रिपोर्ट कर ले, अनलेस अनटिल आपको उम्मीद है चेंज होने की। अब डेफिनेटली अगर आप शारदा से बिल्कुल नीचे मुजफ्फरनगर मेडिकल या रोहिलाखंड के टॉपर थे, मतलब अलॉटमेंट ऊपर हैं, तो आपको उम्मीद है कि आपको शारदा या श्रीराम मूर्ति मिल जाएगा। उस केस में रिपोर्ट मत कीजिए, वरना वो जो पैसे आप फिलहाल दे देंगे सिक्योरिटी डिपॉजिट वगैरह के, वो वापस लेने में बहुत दिक्कत हो जाएगी। सो ये है असली मतलब इस रिपोर्टिंग का। एंड प्लस नए लोग सुन रहे हैं इस वीडियो को, बिल्कुल चांस है जी 480 नंबर वाले, 490 नंबर वाले, फॉर that matter 400 number वाले भी, कि आपको उत्तर प्रदेश में सीट Round 2 में मिल सकती है। तो उसके हिसाब से आप अपना एक्शन लीजिए। इसी तरह हमारी अगर आपको मदद चाहिए, आपको वन टू वन सलाह देने के लिए, आपके केस के हिसाब से आपको सजेस्ट करने के लिए, आप हमारी premium counseling ले सकते हैं 9643362320 नंबर पे कॉल करके। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।